नमस्कार, आप देख रहे हैं NewsroomPost. मैं हूं आपके साथ प्रिया सिंह। कोविड नाइन्टीन महामारी के बाद से कारों की मांग, खासकर पुरानी गाड़ियों की बिक्री ने काफ़ी जोर पकड़ा है। यह आपके लिए अच्छा बिजनेस अवसर हो सकता है। अगर आप पुरानी गाड़ियां खरीद कर उसे बेचने का बिजनेस शुरू करते हैं तो इसमें काफ़ी मार्जिन मिलता है। पुरानी गाड़ियों की कोई लिखित कीमत नहीं होती है और इसका फ़ायदा उठाकर आप पच्चीस से तीस हज़ार तक की कमाई कर सेलिंग पर आसानी से कर सकते हैं। अगर खुद नहीं खरीद सकते तो ब्रोकर बनकर भी आप गाड़ी खरीदने और बेचने वाले दोनों से अच्छा कमीशन कमा सकते हैं। आजकल मार्केट में फोर व्हीलर व्हीकल्स के बहुत से ऑप्शन उपलब्ध हैं। ऐसे में लोग अपनी कारों को अपग्रेड करते रहते हैं। वहीं पुरानी कारों की डिमांड भी इन दिनों काफ़ी तेज़ है। अगर पुरानी कारें खरीद कर दूसरों को बेचने का बिजनेस शुरू करते हैं तो इससे आपको तगड़ा कमीशन मिल सकता है। पुरानी कारों का बिजनेस शुरू करने के लिए आपको किसी जगह पर अपना ऑफिस खोलना होगा और फिर इसका प्रचार करना होगा। आप पुरानी कारों को खरीद कर उसे ज़्यादा दाम पर बेचकर मुनाफा कमा सकते हैं। वहीं आप सेकेंड हैंड कार खरीदने वाले बायर और कार बेचने वाले सेलर के बीच मध्यस्थता का काम भी कर सकते हैं। इसमें आप बायर और सेलर दोनों से कमीशन हासिल कर सकते हैं। बिजनेस के लिए चुने ऐसी जगह। सेकेंड हैंड कारों का बिजनेस करने के लिए आपको किसी ऐसी जगह का चुनाव करना चाहिए जहां पर व्हीकल से जुड़ा हुआ किसी तरह का कामकाज पहले से हो रहा हो। ज़्यादातर शहरों में कारों के शोरूम, गैरेज, कार वॉशिंग की दुकानें आदि एक ही जगह पर होते हैं। अगर आप ऐसी जगह पर अपना ऑफिस खोलते हैं तो आपके पास ग्राहक आने की संभावना काफ़ी हद तक बढ़ जाती है। कई लोग अपनी पुरानी कारों को बिल्कुल अच्छी कंडीशन में ही बेच देते हैं। आपको हमेशा ऐसे लोगों से ही कारें खरीदने की कोशिश करनी चाहिए जिससे आपको उनकी रिपेयरिंग पर ज़्यादा खर्च ना करना पड़े और ग्राहक को भी जल्दी पसंद आ जाए। अगर आपको सेकेंड हैंड कारों के बिजनेस में एक कार पर पच्चीस से तीस हज़ार का कमीशन भी मिलता है तो हर महीने चार पांच कारें बेचकर भी आप एक लाख रुपए से ज़्यादा कमाई कर सकते हैं। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। नमस्कार।